Welcome to shorthand dictation. Good morning stenography series में आप सभी का स्वागत है, जहां आपको मिलता है सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ, एक सौ दस और एक सौ बीस शब्द प्रति मिनट के dictation बैक टू बैक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके कठिन वर्ड्स और इसके आउटलाइंस को। तो आपको इंडेक्स तो पता ही होगा कि कौन से dictation कब दी जा रही है, लेकिन फिर भी मैं बता दे रही हूँ, सत्तर, नब्बे और सौ शब्द प्रति मिनट के dictation मिलेंगे आपको दैनिक जागरण से, और अस्सी, एक सौ दस और एक सौ बीस में आपको मिलेगा हिंदुस्तान टाइम्स से। लेकिन एक सौ बीस में आपको कुछ अंश देखने को मिल जाएगा दैनिक जागरण के, क्योंकि एक सौ बीस शब्द प्रति मिनट में पाँच मिनट कंप्लीट नहीं हो पाते, इसलिए उसको इंक्लूड कर दिया जाता है। तो अब बढ़ते हैं आउटलाइंस की तरफ, देख लेते हैं। पहले दैनिक जागरण के, इसमें है कार शेड निर्माण के लिए। तो कार शेड के लिए क में र का आंकड़ा लगाकर श और ड, श का सर्किल फिर ड, और उसी में हमने निर्माण जोड़ दिया है और के लिए का रूल इसमें अप्लाई कर दिया है। अगर आप चाहें तो के लिए के लिख के ल लिख जैसे लिखते हो वो लिख सकते हैं, लेकिन अगर आप ये रूल अप्लाई करते हैं Steno Helpline पे जो हमने बताया था, तो उससे आपको बहुत मदद मिलेगी और आपकी स्पीड भी बहुत इम्प्रूव होगी, गारंटीड। नेक्स्ट है सुप्रीम कोर्ट। कई बार मैंने बताया होगा, लेकिन यहाँ पे आया है तो फिर से बता दे रही हूँ। स प में र का आंकड़ा लगा के म और क में र को क को छोटा करेंगे तो ट जुड़ जाएगा, या फिर अगर आप ऐसे नहीं लिखना चाहते तो स प म और क से कट कर दीजिए। नेक्स्ट है आनन फानन में। अब कूट वाले शब्द को हम बनाते हैं अ का आंकड़ा फिर न, फिर न का आंकड़ा लगा दिया है और फ से कट करेंगे। कूट वाले शब्द को पहले वाले शब्द को पूरा बनाते हैं, दूसरे वाले को पहले के अक्षर से कट कर देते हैं। तो आनन फ से कट किया तो फानन, और मे के लिए हम छोटा सा म बनाते हैं, तो ये हो गया मे। मैंने बताया था मे से ता और के लिए ये सब आते हैं तो हम कैसे इसे आसानी से जोड़ सकते हैं। और अगर आप हमारे आउटलाइंस डेली देख रहे होंगे तो आपको इतना तो अभ्यास हो ही गया होगा। नेक्स्ट है सामाजिक संगठन। सामाजिक स और ज से भी सामाजिक होता है, एंड संगठन के लिए श ग और न लिख दिया है, तो ये संगठन पढ़ा जाता है, फिक्स आउटलाइन है इसकी। अगर आप सामाजिक और अच्छे तरीके से पढ़ना चाहते हैं तो स ज और क से कट करिए एंड उसमें संगठन जोड़िए। नेक्स्ट है खतरा बढ़ता जा रहा है। खतरा के लिए ख और उसे बड़ा करेंगे तो तर जुड़ जाएगा, यानी खतरा हो जाएगा। एंड बढ़ता के लिए ब ढ त लिखेंगे और ज को बड़ा करेंगे रहा रही रहे जुड़ जाएगा और है जोड़ दिया है हमने। नेक्स्ट है जल जंगल जमीन। ये अक्सर एक साथ आता है जल जंगल जमीन, या फिर अगर आप एक साथ नहीं बनाना चाहते तो अलग-अलग भी बना सकते हैं, लेकिन एक सौ दस और एक सौ बीस अगर आप लिखेंगे तो अलग-अलग बनाएंगे तो ये वर्ड्स ज़रूर से छूट जाएगा, एक या दो इसमें छूट ही जाएगा। या फिर आप क्या करेंगे, इंग्लिश में लिखेंगे तो जो अलाउड नहीं होगा। तो इस तरह से बनाइए, जल के लिए ज में ल का आंकड़ा, फिर डैश लगा के फिर ज और ग में ल का आंकड़ा, फिर ज से कट कर दीजिए तो ये हो जाएगा जल, जंगल, जमील, और ईजिली आप इसे पढ़ भी सकेंगे। नेक्स्ट है अधिक बढ़ गई है। अधिक का सब चिन्ह होता है, अधिक लाइन के ऊपर होता है, धोखा लाइन पर होता है और लाइन कट करके धक्का होता है, अधिक धोखा धक्का। अब कुछ लोगों ने ये मैंने जब बताया था तो कुछ लोगों ने पूछा था कि ये कहाँ दिया है शब्द चिन्ह में और कहाँ इसकी आउटलाइन दी है, तो ऋषि लाल वाली बुक आप उठाइए, उसमें पीछे देखिएगा तो बहुत सारी आउटलाइंस दी गई हैं, उसी में ये वाली आउटलाइंस भी दी गई है और इसी में हमने जोड़ दिया है बढ़ गई है। नेक्स्ट है सुनिश्चित किया ही जाना चाहिए कि, इतना बड़ा वर्ड और इसे हम इजीली छोटे से वर्ड में बना सकते हैं। तो सुनिश्चित के लिए फिक्स आउटलाइन होती है श, न, श और च और त, सुनिश्चित हो गया। एंड इसी में किया कम क्या किया का सब चिन्ह होता है तो क लगाएंगे तो किया पड़ा जाएगा। एंड ही के लिए ह का सर्किल बना दिया है और इसी की तरफ ज बड़ा करेंगे, ज केवल लिखेंगे और चाहिए का चाप लगा देंगे और की के लिए डैश निकाल करके की का डैश लगा देंगे। यह देखा जाए कि, यह देखा जाए के लिए यह और द, द से देखा और जाए लिख सकते हैं, लेकिन अगर आप सत्तर की लिख रहे हैं और अस्सी की लिख रहे हैं तो नहीं समझ में आएगा आपको ईजिली, तो यह अलग लिखिए और देखा जाए अलग लिखिए। यह ठीक नहीं कि, आ, ये मैंने कई बार बताया था लेकिन किसी और ने भी पूछा था कमेंट बॉक्स में, तो ये आप देख लीजिए। यह लिखा हमने एंड ठीक के लिए ठ, ठ और क लिख दिया एंड इसी में नहीं की जोड़ दिया। अगर नहीं है की आता तो भी हम इसे एक और ह का सर्कल बना देते और की जोड़ देते। अटकी पड़ी हुई है, अटकी के लिए अ ट क हो गया अटकी, और पड़ी के लिए प में र का आंकड़ा, फिर हुआ हुए का सब चिन्ह और है का आंकड़ा। हुई है अच्छे से डिफ्रेंशिएट हो सके इसलिए हमने तीसरे स्थान पर बिंदी लगा दी है। बहुवचन जैसे नहीं लगाया, अगर बहुवचन का बिंदी लगाते तो हम लास्ट स्थान पर लगाते, यानी कि शब्द के बाद जस्ट लगाते, लेकिन ये तीसरे स्थान पर लगा हुआ है। योजना परियोजना, अब ये कूट वाले वर्ड अभी मैंने बताया था कि पहले को पूरा लिखते हैं और दूसरे के पहले अक्षर से कट कर देते हैं, तो योजना लिखा एंड प से कट कर दिया तो परियोजना हो गया। बेहतर हो कि, बेहतर हो कि, बेहतर है कि, तो ये कैसे बनेगा? बेहतर को ब और ह को बड़ा करेंगे तर जुड़ जाएगा बेहतर, और हो की के लिए ह ऊपर की तरफ और की जोड़ देंगे, और अगर है की आता तो है नीचे की तरफ और की जोड़ देते। नेक्स्ट है बचाने बढ़ाने पर, ये भी कूट वाले शब्द हैं। बचाने के लिए ब च न का आंकड़ा लगा दिया है एंड बढ़ाने पढ़ने के लिए ब से कट कर दिया है और पर इसमें जोड़ दिया है। पर, में, से, ये सब हम जोड़ सकते हैं, लेकिन ने, में और नहीं जोड़ सकते। ये सब कुछ रूल्स होते हैं कि कौन से शब्द हम जोड़ सकते हैं कौन से नहीं जोड़ सकते हैं, इसका एक अलग वीडियो हम बना देंगे जब भी हमें फुर्सत मिलेगा तो। नेक्स्ट है, अब ये कुछ ऐसे वर्ड हैं जो हमारे सब्सक्राइबर्स ने पूछे थे कमेंट बॉक्स में। ये दक्षिणी ध्रुव मैंने बहुत बार बताया है, बहुत लोगों को बताया है, क्योंकि कमेंट बॉक्स में पूछते हैं, फिर हमने कम्युनिटी टैब में भी बताया था, लेकिन कोई बात नहीं, आ, शायद न्यू सब्सक्राइबर्स होंगे तो नहीं पता होगा तो फिर से मैं बता दे रही हूँ। दक्षिणी ध्रुव के लिए द लिखेंगे, छ लिखेंगे और इसमें ध्रुव ध्र लिखेंगे। और ये ये जो आपको पर दिख रहा होगा ये पर नहीं है, एक्चुअली ये लिखने की मिस्टेक्स है। ये यहाँ पे लास्ट में व रहेगा, यानी दक्ष और ध में र का आंकड़ा, फिर ये व, व आप अपने से बना लीजिएगा, अगर ये समझ में ना आ रहा होगा तो व बना लीजिएगा। नेक्स्ट है उड़ीसा। उड़ीसा उड़ीसा बोला जाता है, तो उड़ीसा या ओडिशा आउटलाइन तो सेम ही होगी। तो ड लिखेंगे, यानी कि र को कट करेंगे तो ड होगा, तो र लिखेंगे, ड़ और श लिख देंगे तो ये हो जाएगा उड़ीसा। तो ऊ की मात्रा के लिए हमने लाइन कट करके लिखा है, तो अगर आप ओ लिखना चाहें तो ये लाइन पर लिख सकते हैं या लाइन कट करके भी लिख सकते हैं, क्योंकि आउटलाइन तो सेम होती है और सेंटेंस के हिसाब से आप पढ़ सकते हैं कि उड़ीसा लिखना है कि ओडिशा लिखना है। पुदुचेरी, पुदुचेरी के लिए प का आंकड़ा, फिर द, च में र का आंकड़ा लिखाया है। ई की मात्रा के लिए हम हमने बिंदी लगा दिया है तीसरे स्थान पर, लेकिन अगर आप नहीं भी लगाएंगे तो भी पुदुचेरी ही रहेगा, पुदुचेरी नहीं हो जाएगा क्योंकि नाम चेंज नहीं होता राज्य के। नेक्स्ट है तेलंगाना। तेलंगाना तो में ल का आंकड़ा, फिर ग और न, तो ये हो गया तेलंगाना। सक्रिय हो उठा, ये भी किसी अब किसी और ने पूछा था सक्रिय हो उठा, तो सक्रिय के लिए श क य का आंकड़ा लगा के ह लगा सकते हैं या फिर केवल आप स क और हो लगा सकते हैं। तो सक्रिय हो अगर है आता तो नीचे की तरफ यही ह लगाते, और उठता है के लिए ऊ की ऊ लिखा हुआ है इसलिए लाइन कट करके त का आंकड़ा फिर है लगा दिया है। तो उम्मीद है ये आउटलाइन आपको समझ में आई होगी। अब बढ़ते हैं कुछ और आउटलाइंस की तरफ जो कि है हिंदुस्तान से। ये तो दैनिक जागरण के थे, अब हिंदुस्तान के देख लेते हैं क्योंकि उसके थोड़े ज़्यादा वर्ड्स निकलते हैं एंड थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। देखिए दशहरा, शहर मैंने बताया था श और ह उसी में बड़ा करते हैं ह का सर्कल, तो उसी में ह जुड़ा हुआ रहता है और र लिख देते हैं। तो हरा के लिए द लिखेंगे शहर, जैसे लिखते हैं वैसे ही शहर जोड़ देंगे तो दशहरा हो गया। अब है मानवीय सभ्यता। मानवीय जैसे मानव लिखते हैं म न व और सभ्यता इसमें जोड़ देंगे स भ त। अब आप कहेंगे हमने त क्यों लिखा है, तो हमने बताया था जब भी किसी शब्द के लास्ट में ता आता है तो हम केवल त लिखकर ही उसे ता पढ़ते हैं, और अगर आ, कुछ मात्रा आता है, आता है, की आता है तो उसे हम त का आंकड़ा लगा के जोड़ देते हैं। नेक्स्ट है महोत्सव। महोत्सव के लिए म और ह, फिर त और स का आंकड़ा, फिर उसी में व लिख दिया है और इसी में है जोड़ दिया है, तो ये हो गया महोत्सव। नवरात्र, नवरात्र की आउटलाइन हमने बताई थी लेकिन यहाँ पे फिर से आया है तो फिर से बता दे रही हूँ। न व और र को, उसी व को बड़ा करेंगे तो र जुड़ जाएगा और त्र का चाप एंड डैश लगा करके में जोड़ दिया है इसमें। रामलीला, राम की फिक्स आउटलाइन होती है, नीचे वाला र फिर म, राम हो गया और लीला के लिए डबल ल बना दिया है, ल और ल, तो ये हो गया रामलीला। नेक्स्ट है नवोत्थान है।
तो नवोत्थान के लिए न और व लिखा है हमने, और थान के लिए जैसे उत्थान लिखते हैं, लाइन कट करके थ और थ और न लिखते हैं, लेकिन इसमें केवल थान है तो थ थ और न का आंकड़ा और है लगा दिया है इसमें, तो नवोत्थान है। व्यावहारिक समीक्षा के लिए अगर एक साथ आता है तो इसे आप एक साथ लिख सकते हैं, नहीं तो अगर 80 में या 70 में लिख रहे हैं तो समीक्षा अलग लिखें और के लिए उसमें जोड़ दें। व्यवहार समीक्षा ये 120 वालों के लिए है कि कैसे आप इसे ईजिली जोड़ सके। तो व्यवहार और समीक्षा के लिए स म क्ष लिखेंगे और वैसे समीक्षा लिखेंगे तो स न का आंकड़ा नहीं म का आंकड़ा लगाएंगे और के लिए का रूल इसमें अप्लाई कर दिया है। अब अच्छाई और सच्चाई, अच्छा का सब चिन्ह होता है लेकिन हमने यहाँ पे अच्छा का सब चिन्ह नहीं लिखा है क्योंकि हमें अच्छाई बनाना है इसे एंड ईजिली पढ़ना है और लिखना भी है। तो अ, अ लिखा है, छ लिखा है एंड ई के लिए आई या ई के लिए हमने मात्रा लगा दी है ताकि अच्छाई पढ़ सके और स से कट कर दिया है सच्चाई के लिए। कूट वाले शब्द हैं। स्थापित करता है, स्थापित के लिए इस का चा प फिर त का आंकड़ा होता है, लेकिन ये इसमें हमें शब्द भी जोड़ना है, करता है तो हम त पूरा लिखेंगे एंड करता है जोड़ देंगे इसमें। अप्रासंगिक हो चले हैं तो अप्रासंगिक के लिए अ डैश, अ के लिए हम डैश लगाते हैं, प्र प में र का आंकड़ा, श और ग, तो अप्रासंगिक हो ऊपर की तरफ लिखते हैं एंड चले हैं उसमें नहीं जोड़ सकते क्योंकि वो अलग पढ़ने में कुछ और सेंस आता है, इसलिए चले हैं अलग इसमें लिख दिया है। समकालीनता, तो सम के लिए श म, क में ल का आंकड़ा काली और न का आंकड़ा लास्ट में लगाएंगे, समकालीन हो गया। ता के लिए आप जानते ही हैं तो लिखते हैं केवल। विजयादशमी, विजयादशमी के लिए विजय लिखा है हमने, या तो आप विजय का सब चिन्ह केवल लिखें वि ज और य लिखे, य का आंकड़ा लगाएं, या फिर केवल विज लिख सकते हैं और दशमी बना सकते हैं। सामाजिक मानसिक, सामाजिक के लिए हम एक्चुअली सामाजिक और मानसिक ज़्यादा आता नहीं है, इसलिए हमने इसे इस पर जोर दिया है स्पेशली कि आप अच्छे से समझ सकें। तो सामाजिक के लिख कर हमने म से नहीं कट किया है क्योंकि वो कुछ और ही शब्द बन जाता और हमें पढ़ने में नहीं आता, तो हमने लिखा है स ज क से कट किया, तो सामाजिक और मानसिक के लिए म न का आंकड़ा लगाते हुए श का सर्किल फिर क लिख दिया है। ऐसा लगता है, ऐसा का सब चिन्ह और लगता है के लिए ल और ग, छोटा सा ग बनाएंगे या फिर नहीं भी बनाएंगे तो भी हम ग पढ़ा हुआ लिखा हुआ समझेंगे, उसमें लगता और है की का आंकड़ा इसमें जोड़ दिया है। नेक्स्ट है खड़ा किया जाता है। खड़ा के लिए ख और ड भी लिख सकते हैं या फिर ख में र भी लिख सकते हैं। ड़ा के लिए हम र भी शॉर्ट हैंड में लिख सकते हैं। खड़ा और डैश लगा करके किया जाता है। नेक्स्ट है हृदय। हृदय के लिए ह र को बड़ा करेंगे, ह को बड़ा करेंगे तो र जुड़ जाएगा और द य लिख देंगे तो ये हृदय की आउटलाइन होती है, फिक्स होती है। नेक्स्ट है सांत्वना प्रदान करता है। सांत्वना के लिए श न त त्व का त्व जैसे आप उपसर्ग प्रत्यय पढ़ते होंगे वहाँ से हमने त्व लिखा है, स्वात्वना। एंड न की आंकड़ा लगाने की आवश्यकता नहीं है, हम पढ़ सकते हैं। सात्व प्रदान करता है नहीं होता है, सात्वना होता है एंड प्रदान करता है एक साथ हमने इसमें लिख दिया है। रावण दहन के लिए, रावण के लिए एक तो हम र व फिर न का आंकड़ा लगाते हैं, लेकिन इसमें दहन भी जोड़ना है तो इसलिए हम न पूरा लिखेंगे एंड इसमें दहन द ह का सर्किल फिर न और के लिए का रूल इसमें अप्लाई कर देंगे। एक प्रश्न यह भी, एक प्रश्न के लिए एक अलग लिखने की, एक और दो जो सब चिन्ह होता है वो लिखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उसमें पेंसिल उठानी पड़ती है, पेंसिल या पेन, और फिर हमारी आउटलाइन आगे की छूट जाती है। तो एक के लिए हम क लिखेंगे और प्रश्न और यह भी का जो हमने बताया था यह भी आता है तो कैसे लिखते हैं तो वो यहाँ पे इसमें जोड़ देंगे। अवसर देता है, अवसर के लिए अ लिखेंगे व फिर श का सर्कल फिर र, तो अवसर दे देना देता और है इसमें जोड़ देंगे। प्रेम में करते थे, तो प्रेम के लिए प में र का आंकड़ा फिर म, उसी में मे के लिए हम छोटा सा म बनाएंगे और ये करते के लिए क में र का आंकड़ा फिर ते और थे के लिए हम थ बनाते हैं लास्ट में। सेकंड स्थान पर बिंदी लगाई है ताकि एक ही मात्रा डिफ्रेंशिएट हो सके। नेक्स्ट है भोग में करता है, तो करता है अगर आ की मात्रा आती है तो कोई भी बिंदी या फिर मात्रा नहीं लगाते हैं, आ की मात्रा हम इजीली पहचान सकते हैं, और ए की मात्रा ई की मात्रा आती है तो लगाते हैं। तो भोग में करता है के लिए भ और ग लाइन पर लिखा है ताकि ओ की मात्रा जुड़ जाए, भो ग, और में के लिए म लिखा है एंड करता है जोड़ दिया है। मर्यादा परंपरा कूट वाले शब्द हैं तो इसके लिए हम मर्यादा पूरा लिखेंगे और प से कट कर देंगे। राजसी ठाट से, तो राजसी के लिए र लाइन के ऊपर ज और श, सी के लिए श का सर्किल और ठाट के लिए ठ को बड़ा कर देंगे और इसी में से जोड़ देंगे। थोप देने के लिए, तो थोप देने के लिए एक साथ भी लिख सकते हैं और अलग-अलग भी लिख सकते हैं। थोप के लिए थ और प लिखा हमने एंड देने के लिए रूल इसमें अप्लाई कर दिया है, एक ही में जोड़ दिया है। और अगर आप अलग-अलग लिखना चाहें तो थोप लिखें, ओ की मात्रा इसलिए लाइन पर लिखा है हमने थोप, और देने के लिए जो रूल हमने बताया था Steno Helpline पर वो यहाँ पे अप्लाई कर दिया है। तो ये तो रही आउटलाइन। अब बढ़ते हैं डिक्टेशन की तरफ, जो कि है पहले सत्तर शब्द प्रति मिनट, सत्तर, नब्बे और सौ दैनिक जागरण के मिलेंगे और अस्सी, एक सौ दस आपको मिलेगा हिंदुस्तान टाइम्स के और एक सौ बीस भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सत्तर शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगा टेन सेकेंड बाद। स्टार्ट। मुंबई में मेट्रो के कार शेड निर्माण के लिए पेड़ों को काटने का विरोध आखिरकार सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचा। उसने मुंबई की आरे कॉलोनी में पेड़ काटने पर रोक लगाने का आदेश देने के साथ ही मामले को पर्यावरण पीठ के समक्ष भेज दिया। इस पीठ का फैसला जो भी हो, इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि जितने पेड़ काटने ज़रूरी थे उतने काटे जा चुके हैं। बम्बई हाई कोर्ट के फैसले के बाद यह काम आनन फानन में शायद इसलिए हुआ क्योंकि मुंबई मेट्रो कारपोरेशन यह जान रहा था कि हाई कोर्ट के फैसले को चुनौती दी जाएगी। जो भी हो, यह पहली बार नहीं जब पर्यावरण प्रेमियों एवं सामाजिक संगठनों ने पेड़ों को काटने का विरोध किया हो और अपनी लड़ाई अदालत तक ले गए हों। कई बार तो सड़क या फिर रेल मार्ग निर्माण के लिए पाँच दस वृक्षों को भी काटने का विरोध किया गया है। इस विरोध के चलते विकास योजनाओं का काम रुका भी है। आज जब जलवायु परिवर्तन का खतरा बढ़ता जा रहा है और जल, जंगल, ज़मीन को संरक्षित करने की ज़रूरत कहीं अधिक बढ़ गई है, तब यह सुनिश्चित किया ही जाना चाहिए कि शहरी इलाकों में वृक्षों को काटने की नौबत न आए। लेकिन इसी के साथ यह भी ध्यान रखना चाहिए कि विकास ज़मीन पर ही होगा और जब ऐसा होगा तो कहीं न कहीं पेड़ काटने ही पड़ेंगे। वास्तव में पर्यावरण और विकास के बीच संतुलन कायम करने की ज़रूरत है और इस ज़रूरत की पूर्ति तभी होगी जब बीच का रास्ता तलाशा जाएगा। पहले तो यह देखा जाए कि कम से कम पेड़ काटने पड़ें, फिर यह सुनिश्चित किया जाए कि जितने पेड़ काटे जाएं उससे कहीं अधिक न केवल लगाए जाएं बल्कि उनकी देखभाल भी की जाए। अगर यह जिद पकड़ी जाएगी कि चार पेड़ भी न कटने पाए, भले ही विकास के काम न हो, तो इससे बात नहीं बनेगी। यह ठीक नहीं कि विकास की कई योजनाएं पर्यावरण संबंधी सवालों से दो चार होने के कारण अटकी पड़ी हुई हैं। इनमें से कुछ की तो लागत भी बढ़ गई है। यह ठीक नहीं। निश्चित रूप से विकास की चिंता करते समय पर्यावरण की भी चिंता करनी होगी, लेकिन केवल तभी नहीं जब किसी योजना परियोजना की राह में कुछ वृक्ष आ रहे हों। क्या यह अजीब नहीं कि पर्यावरण की तमाम चिंताओं के बीच पंजाब और हरियाणा में पराली एक बार फिर जलाई जा रही है। क्या यह पर्यावरण को जानबूझकर जहरीला बनाने वाला काम नहीं? बेहतर हो कि पर्यावरण के साथ विकास की भी समान चिंता की जाए और जंगल बचाने बढ़ाने पर कहीं ज़्यादा ध्यान दिया जाए। सत्तर शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ। अब बारी है अस्सी शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन की, जो कि है हिंदुस्तान टाइम्स से।
तो चलिए बढ़ते हैं अस्सी WPM की ओर। किसी ने रिक्वेस्ट किया था कि नब्बे WPM मैडम की वॉइस में दिया जाए, क्योंकि UPSSSC में वहाँ पर फीमेल वॉइस ही देखने को मिलती है। तो आज आपको, आज से आपको नब्बे WPM उन्हीं की वॉइस में मिलेगा, अस्सी, सौ बाकी मैं दूंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अस्सी WPM स्टार्ट होगा ठीक तीन सेकंड बाद।
दशहरा न केवल भारतीय बल्कि संपूर्ण मानवीय सभ्यता के आधारभूत प्रश्नों से जुड़ा महोत्सव है। यह नवरात्र में चलने वाली रामलीला का समापन मात्र नहीं, यह मानव जीवन का नवोत्थान है। आत्मचिंतन और व्यवहार समीक्षा के लिए प्रेरित करता यह महोत्सव अच्छाई सच्चाई की उपयोगिता को हमारे समाज में पुनः सिद्ध और स्थापित करता है। कई त्यौहार ऐसे हैं जो पुराने पढ़कर अप्रासंगिक हो चले हैं। लोगों ने उन्हें मानना छोड़ दिया, लेकिन दशहरे की समकालीनता सदैव बनी रहेगी। दशहरे या विजयादशमी के इस महोत्सव की भव्यता के समय साथ बढ़ती ही जा रही है। रामलीलाओं का आकार बड़ा होता जा रहा है। रावण के पुतले बड़े और संख्या में ज़्यादा होते जा रहे हैं, क्योंकि इस आयोजन की सामाजिक, मानसिक और आर्थिक ज़रूरत बढ़ती जा रही है। ऐसा लगता है कि लोग बुराई और असत्य से तंग आ चुके हैं, तभी तो रावण का पुतला गली-गली में कुछ देर के लिए खड़ा किया जाता है और उसके दहन पर खुशी मनाई जाती है। लोग यह बात भी समझने लगे हैं कि अब एक शहर का कोई एक या दो रावण नहीं, बल्कि एक शहर में कई हजार रावण होने लगे हैं। लगभग सबके अपने अपने रावण हैं, जिनका दहन हृदय को सांत्वना प्रदान करता है। हमारे समाज में दशहरे से जुड़े ये दो बड़े बदलाव हो चुके हैं। पहला, रावण दहन के लिए दूर जाने की कतई ज़रूरत नहीं है और दूसरा, रावण दहन पहले की तरह कठिन नहीं है।
दशहरे पर स्वाभाविक ही एक प्रश्न यह भी उमड़ता है कि क्या बुराई का बल समय के साथ बढ़ रहा है और अच्छाई सिमटती जा रही है? क्या अपने जीवन में केवल छीन कर अर्जित करने वाले रावण की लोकप्रियता बढ़ रही है? वस्तुतः दशहरा हमें रावण को समझने का भी अवसर देता है। राम ने अपने छोटे भाई भरत को राजा मानकर सहर्ष बन जाना स्वीकार किया, लेकिन रावण ने अपने बड़े भाई कुबेर को भगाकर लंका छीन ली। राम पग पग पर अपने ज्ञान का उपयोग त्याग, मर्यादा और प्रेम में करते हैं, जबकि रावण अपने ज्ञान का उपयोग अहंकार, दुराचरण और अनियंत्रित भोग में करता है। ऐसे रावण का जो अंतिम परिणाम है वह राम को ही सशक्त करता है। रावण मरकर भी कई सबक सिखा जाता है। आज विजयादशमी अर्थात राम की विजय को समझना भी आवश्यक है। राम युद्ध के आकांक्षी नहीं हैं, वह सीधे आक्रमण नहीं करते। बार-बार दूत भेजकर रावण को तरह-तरह से समझाने मनाने के प्रयास करते हैं। युद्ध में किसी मर्यादा परंपरा का उल्लंघन नहीं करते। रावण की अंतिम विदाई राजसी ठाट से करवाती हैं। जीती हुई लंका में किसी भी व्यक्ति का अनादर नहीं करते। रावण के भाई को ही राज्य सौंप देते हैं और उस राज्य से कोई छोटी सी वस्तु भी उठाकर नहीं लाते हैं।
ऐसा करते हुए वह एक एक लंकावासी का दिल जीत लाते हैं। जिस दुनिया में कई देश और वीर अपने शत्रु व शत्रु देश को पूरी तरह तबाह करके खुद को थोप देने के लिए युद्ध करते हैं, वहाँ राम की इस महाविजय का महत्व सबको समझना चाहिए। आज कौन सा मजहब है जो अपने वीरों को ऐसी महाविजय से रोकता है? निसंदेह विजयादशमी का महापर्व अपनी समग्रता में पूरे संसार के लिए युद्ध नहीं बल्कि प्रेम और मर्यादा का संदेश छोड़ जाता है। ओके, तो ये था 80 वर्ड पीएम। और यहाँ पर थोड़ा सा क्या हुआ, इशू हुआ है कुछ, हम्म, हम्म, भव्यता समय के साथ, यहाँ पर मैंने कुछ पता नहीं क्या बोल दिया था कि समय साथ ऐसा कुछ बोल दिया था, ठीक है, तो अंडरस्टैंड कीजिए उसे, मतलब मिलाते समय मिस्टेक मत काउंट कीजिएगा। ओके, और दूसरी बात, किसी ने प्रश्न पूछा था कि अंग्रेजी वर्ड अगर आ जाए बीच में तो हम कैसे लिखें, जैसे यूनिवर्सिटी को यूटी लिख सकते हैं क्या, यूएन लिख सकते हैं क्या? बिल्कुल नहीं, क्योंकि अगर आप आउटलाइंस में मतलब ऐसा यूएन या एबीसी कुछ भी लिख कर आते हैं तो उससे मिस्टेक काउंट किया जाएगा। तब तक आपकी आउटलाइन नहीं देखी जाती जब तक आपकी मतलब गलतियाँ ट्रांसलेशन में पर्याप्त होती हैं। अगर वो पर्याप्त नहीं है तब फिर आपकी shorthand भी देखी जाती है और उसमें केवल यह देखा जाता है कि आपने कहीं हिंदी या अंग्रेजी का कोई वर्ण तो नहीं लिख दिया, ठीक है। अगर आपने उसमें यूनिवर्सिटी की जगह पर महाभारत भी लिख दिया होगा ना shorthand में तो भी गलत नहीं होगा, लेकिन अगर आपने यूनिवर्सिटी की जगह यू एन कुछ भी लिख दिया तो वो गलती मानी जाएगी। तो ऐसी गलती ना करें। हाँ, क्षणिक रूप से आप ऐसा करने के लिए लिख सकते हैं, क्योंकि अगर आपको तत्काल उसका आउटलाइन नहीं समझ आता तो बना सकते हैं, बट तब जब आप ग्रेफाइट यानी पेंसिल यूज़ कर रहे हो, ओके, और बाद में मिटा करके उसे लिख दें आउटलाइन, अदरवाइज वो मिस्टेक काउंट होगी। चलिए बढ़ते हैं नब्बे वर्ड पीएम की ओर। तो आपकी रिक्वेस्ट थी नब्बे वर्ड पीएम फीमेल वॉइस में, तो प्रेजेंट करेंगे मैडम फीमेल वॉइस।
नब्बे शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगा फाइव सेकेंड बाद। स्टार्ट। मुंबई में मेट्रो के कार शेड निर्माण के लिए पेड़ों को काटने का विरोध आखिरकार सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचा।
उसने मुंबई की आरे कॉलोनी में पेड़ काटने पर रोक लगाने का आदेश देने के साथ ही मामले को पर्यावरण पीठ के समक्ष भेज दिया। इस पीठ का फैसला जो भी हो, इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि जितने पेड़ काटने जरूरी थे उतने काटे जा चुके हैं। बम्बई हाई कोर्ट के फैसले के बाद यह काम आनन फानन में शायद इसलिए हुआ क्योंकि मुंबई मेट्रो कारपोरेशन यह जान रहा था कि हाई कोर्ट के फैसले को चुनौती दी जाएगी। जो भी हो, यह पहली बार नहीं जब पर्यावरण प्रेमियों एवं सामाजिक संगठनों ने पेड़ों को काटने का विरोध किया हो और अपनी लड़ाई अदालत तक ले गए हों। कई बार तो सड़क या फिर रेल मार्ग के निर्माण के लिए पाँच दस वृक्षों को भी काटने का विरोध किया गया है। इस विरोध के चलते विकास योजनाओं का काम रुका भी है। आज जब जलवायु परिवर्तन का खतरा बढ़ता जा रहा है और जल, जंगल, जमीन को संरक्षित करने की जरूरत कहीं अधिक बढ़ गई है, तब यह सुनिश्चित किया ही जाना चाहिए कि शहरी इलाकों में वृक्षों को काटने की नौबत न आए। लेकिन इसी के साथ यह भी ध्यान रखना चाहिए कि विकास जमीन पर ही होगा और जब ऐसा होगा तो कहीं ना कहीं पेड़ काटने ही पड़ेंगे। वास्तव में पर्यावरण और विकास के बीच संतुलन कायम करने की ज़रूरत है और इस ज़रूरत की पूर्ति तभी होगी जब बीच का रास्ता तलाशा जाएगा। पहले तो यह देखा जाए कि कम से कम पेड़ काटने पड़े, फिर यह सुनिश्चित किया जाए कि जितने पेड़ काटे जाएं उससे कहीं अधिक न केवल लगाए जाएं बल्कि उनकी देखभाल भी की जाए। अगर यह जिद पकड़ी जाएगी कि चार पेड़ भी न कटने पाए, भले ही विकास के काम न हो, तो इससे बात नहीं बनेगी।
यह ठीक नहीं कि विकास की कई योजनाएँ पर्यावरण संबंधी सवालों से दो चार होने के कारण अटकी पड़ी हुई हैं। इनमें से कुछ की तो लागत भी बढ़ गई है। यह ठीक नहीं। निश्चित रूप से विकास की चिंता करते समय पर्यावरण की भी चिंता करनी होगी, लेकिन केवल तभी नहीं जब किसी योजना परियोजना की राह में कुछ वृक्ष आ रहे हों। क्या यह अजीब नहीं कि पर्यावरण की तमाम चिंताओं के बीच पंजाब और हरियाणा में पराली एक बार फिर जलाई जा रही है? क्या यह पर्यावरण को जानबूझकर जहरीला बनाने वाला काम नहीं? बेहतर हो कि पर्यावरण के साथ विकास की भी समान चिंता की जाए और जंगल बचाने बढ़ाने पर कहीं ज़्यादा ध्यान दिया जाए। नब्बे शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन समाप्त हुआ।
तो चलिए बढ़ते हैं 100 WPM की ओर, और यहाँ पर आपको मिलेगा जागरण का वॉइस रहेगी मेरी, क्योंकि नब्बे चूँकि आपने कहा था मैडम की वॉइस में रहना चाहिए। तो एक ख़ास बात आपको बता दें, अगर आपने अभी डिक्टेशन मतलब स्किप नहीं की है या फिर आप सुन रही है बात, तो स्पेशल चीज़ आज आपको मिलने वाली है, यानी आज से मिलने वाली है। दशहरे के शुभ अवसर पर आपको मिलेगा ऑडियो वर्जन। ओके, अब मिलेगा कहाँ पर? शेयर चैट एक, एक एप्लीकेशन है जो आपने सुना होगा आई थिंक, उसमें वॉइस शेयर करने की हम बोल फीचर है। बाकी सोशल नेटवर्क पर वॉइस यानी ऑडियो शेयर करने का फीचर नहीं है, तो वहाँ पर आप वॉइस देख सकते हैं। ओके, लाइव इसके बारे में अलग से वीडियो बना देंगे, बट अभी आपको डिस्क्रिप्शन में एक हम लिंक दे देंगे जहाँ पर आप जा करके उसे चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो जिन लोगों को वॉइस सुनने की आदत है डायरेक्टली वहाँ जा सकते हैं और फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, फ़िलहाल स्टार्ट करते हैं अभी 100 WPM स्टार्ट करेंगे ठीक तीन सेकंड बाद। मुंबई में मेट्रो के कार शेड निर्माण के लिए पेड़ों को काटने का विरोध आखिरकार सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचा। उसने मुंबई की आरे कॉलोनी में पेड़ काटने पर रोक लगाने का आदेश देने के साथ ही मामले को पर्यावरण पीठ के समक्ष भेज दिया। इस पीठ का फैसला जो भी हो, इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि जितने पेड़ काटने ज़रूरी थे उतने काटे जा चुके हैं। बम्बई हाईकोर्ट के फैसले के बाद यह काम आनन फानन में शायद इसीलिए हुआ क्योंकि मुंबई मेट्रो कॉरपोरेशन यह जान रहा था कि हाईकोर्ट के फैसले को चुनौती दी जाएगी। जो भी हो, यह पहली बार नहीं जब पर्यावरण प्रेमियों एवं सामाजिक संगठनों ने पेड़ों को काटने का विरोध किया हो और अपनी लड़ाई अदालत तक ले गए हों। कई बार तो सड़क या फिर रेल मार्ग के निर्माण के लिए पाँच दस वृक्षों को भी काटने का विरोध किया गया है। इस विरोध के चलते विकास योजनाओं का काम भी रुका है। आज जब जलवायु परिवर्तन का खतरा बढ़ता जा रहा है और जल, जंगल, जमीन को संरक्षित करने की ज़रूरत कहीं अधिक बढ़ गई है, तब यह सुनिश्चित किया ही जाना चाहिए कि शहरी इलाकों में वृक्षों को काटने की नौबत ना आए। लेकिन इसी के साथ यह भी ध्यान रखना चाहिए कि विकास ज़मीन पर ही होगा और जब ऐसा होगा तो कहीं ना कहीं पेड़ काटने ही पड़ेंगे। वास्तव में पर्यावरण और विकास के बीच संतुलन कायम रखने की ज़रूरत है और इस ज़रूरत की पूर्ति तभी होगी जब बीच का रास्ता तलाशा जाएगा। पहले तो यह देखा जाए कि कम से कम पेड़ काटने पड़ें, फिर यह सुनिश्चित किया जाए कि जितने पेड़ काटे जाएं उससे कहीं अधिक न केवल लगाए जाएं बल्कि उनकी देखभाल भी की जाए। अगर यह जिद पकड़ी जाएगी कि चार पेड़ भी ना कटने पाएं, भले ही विकास के काम ना हो, तो इससे बात नहीं बनेगी। यह ठीक नहीं कि विकास की कई योजनाएं पर्यावरण संबंधी सवालों से दो चार होने के कारण अटकी पड़ी हुई हैं।
इनमें से कुछ की तो लागत भी बढ़ गई है। यह ठीक नहीं। निश्चित रूप से विकास की चिंता करते समय पर्यावरण की भी चिंता करनी होगी, लेकिन केवल तभी नहीं जब किसी योजना परियोजना की राह में कुछ वृक्ष आ रहे हों। क्या यह अजीब नहीं कि पर्यावरण की तमाम चिंताओं के बीच पंजाब और हरियाणा में पराली एक बार फिर जलाई जा रही है? क्या यह पर्यावरण को जानबूझकर जहरीला बनाने वाला काम नहीं? बेहतर हो कि पर्यावरण के साथ विकास की भी समान चिंता की जाए और जंगल बचाने बढ़ाने पर कहीं ज़्यादा ध्यान दिया जाए। तो ये था 100 WPM और अब बढ़ते हैं 110 WPM का, मतलब 10 WPM की ओर, जो कि है हिंदुस्तान से। तो I hope आप लिख सकेंगे क्योंकि इसके आउटलाइंस आपको मिल जाते हैं पहले, और 80 WPM भी एक बार आपको मिल जाता है। कल मैंने एक चीज़ आपको बताई थी कि स्पीड स्लो और डाउन, मतलब हाई और डाउन आप कर सकते हैं। तो I hope आपने ट्राई किया होगा और कहीं ना कहीं उसका बेनिफिट मिला होगा। तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि उसका आपने लाभ लिया है कि नहीं लिया है। और दूसरी बात, मैंने एक सर्च किया था आज, तो एक Steno Helpline करके किसी ने चैनल बनाया है सेम नेम से, तो उसमें सेम डिक्टेशन ही अपलोड किए जा रहे हैं। बाकी आप लोग समझदार हैं तो मतलब भ्रमित ना हो अगर कोई ऐसा करता है, या फिर फ्यूचर में कहीं कोई ऐसा करता है कि व्हाट्सएप लिंक ज्वाइन करें, मतलब हमारा ग्रुप है ऐसा करके, तो मैं बता दूं आपको कि हमारे कम्युनिकेशन नेटवर्क आपको हम खुद बताते हैं। अदर किसी सोर्स से अगर आपको लगता है तो बी केयरफुल, क्योंकि हम पूरा प्रयास करते हैं कि किसी के साथ मतलब गलत ना हो। गर्ल्स के लिए तो हम ख़ास तौर पे इतनी निगरानी रखते हैं कि उनके ग्रुप में कोई वॉइस ना जुड़ पाए, बहुत सिक्योरिटी से। बाकी वॉइस समझदार हैं, क्योंकि हम यार बिजनेस करने या फिर है मतलब हैरान करने नहीं आए हैं, बट सिर्फ ये चाहते हैं कि आप घर बैठे थोड़ा सा कुछ अच्छा कर सकें, कुछ आपको बेनिफिट मिल सके इसके लिए। तो लिंक्स पर थोड़ा सा केयरफुली मतलब क्लिक करें अगर आपको कहीं अदर दिख रही है तो। बेसिकली हमारे डिस्क्रिप्शन को चेक करें, वहीं पर आपको जो लिंक्स हैं हमारे नेटवर्क हैं वहीं मिलते हैं। और यूज़र नेम हमारा Stenography का है बेसिकली हिन्दी स्टेनो, ओके। चाहे वो ट्विटर पे देखो, इंस्टाग्राम पे देखो, ब्लॉगर पे देखो, या फिर कहीं पर भी देखो, फेसबुक पे देखो या यूट्यूब पे देखो, आप Hindi steno, H I N D I S T E N O, okay. तो हमने एक ही यूज़र नेम हर जगह रखा है ताकि आप भ्रमित ना हो। अगर कोई बना लेता है सेम नेम से चैनल भी बना लेता है तो मेक श्योर कि आपने यूज़र नेम सही टाइप किया हो, चेक कर लें उसे कि क्रॉस चेक ज़रूर करें, क्योंकि डायरेक्टली तो यूट्यूब पे आपको शो नहीं होता है उसका यूज़र नेम, बट आप YouTube dot com slash Hindi steno type करके क्रॉस वेरीफाई कर सकते हैं कि वास्तव में वो सही चैनल है या नहीं है। बाकी ऐसी कोई बात नहीं है, बस एक शंका है कि अगर ऐसा हो सकता है कि कोई मतलब परेशान करे या कुछ भी करे, तो आप क्रॉस वेरीफाई ज़रूर कर लें, ठीक है। ओके, एंड प्रैक्टिस ज़रूर करते रहें क्योंकि आपकी मेहनत ही आपको सफल बनाएगी। बाकी हमारी वॉइस तो सिर्फ एक वॉइस है और उसको सफल मतलब आप सक्सेस तब होंगे जब आप डिक्टेशन लिखेंगे और केयरफुली लिखेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। 110 WPM स्टार्ट होगा ठीक 3 सेकंड बाद। दशहरा न केवल भारतीय बल्कि संपूर्ण मानवीय सभ्यता के आधारभूत प्रश्नों से जुड़ा महोत्सव है। यह नवरात्र में चलने वाली रामलीला का समापन मात्र नहीं, यह मानव जीवन का नवोत्थान है। आत्मचिंतन और व्यवहार समीक्षा के लिए प्रेरित करता यह महोत्सव अच्छाई सच्चाई की उपयोगिता को हमारे समाज में पुनः सिद्ध और स्थापित करता है। कई त्योहार ऐसे हैं जो पुराने पढ़कर अप्रासंगिक हो चले हैं। लोगों ने उन्हें मानना छोड़ दिया, लेकिन दशहरे की समकालीनता सदैव बनी रहेगी। दशहरे या विजयादशमी के इस महोत्सव की भव्यता समय के साथ बढ़ती ही जा रही है। रामलीलाओं का आकार बड़ा होता जा रहा है। रावण के पुतले बड़े और संख्या में ज़्यादा होते जा रहे हैं, क्योंकि इस आयोजन की सामाजिक, मानसिक और आर्थिक जरूरत बढ़ती जा रही है। ऐसा लगता है कि लोग बुराई और असत्य से तंग आ चुके हैं, तभी तो रावण का पुतला गली-गली में कुछ देर के लिए खड़ा किया जाता है और उसके दहन पर खुशी मनाई जाती है। लोग यह बात भी समझने लगे हैं कि अब एक शहर का कोई एक या दो रावण नहीं, बल्कि एक शहर में कई हजार रावण होने लगे हैं। लगभग सबके अपने अपने रावण हैं, जिनका दहन हृदय को सांत्वना प्रदान करता है। हमारे समाज में दशहरे से जुड़े ये दो बड़े बदलाव हो चुके हैं। पहला, रावण दहन के लिए दूर जाने की कतई ज़रूरत नहीं है और दूसरा, रावण दहन पहले की तरह कठिन नहीं है। दशहरे पर स्वाभाविक ही एक प्रश्न यह भी उमड़ता है कि क्या बुराई का बल समय के साथ बढ़ रहा है और अच्छाई सिमटती जा रही है? क्या अपने जीवन में केवल छीन कर अर्जित करने वाले रावण की लोकप्रियता बढ़ रही है? वस्तुतः दशहरा हमें रावण को समझने का भी अवसर देता है। राम ने अपने छोटे भाई भरत को राजा मानकर सहर्ष बन जाना स्वीकार किया, लेकिन रावण ने अपने बड़े भाई कुबेर को भगाकर लंका छीन ली। राम पग पग पर अपने ज्ञान का उपयोग त्याग, मर्यादा और प्रेम में करते हैं, जबकि रावण अपने ज्ञान का उपयोग अहंकार, दुराचरण और अनियंत्रित भोग में करता है। ऐसे रावण का जो अंतिम परिणाम है वह राम को ही सशक्त करता है। रावण मरकर भी कई सबक सिखा जाता है। आज विजयादशमी अर्थात राम की विजय को समझना भी आवश्यक है। राम युद्ध के आकांक्षी नहीं हैं, वह सीधे आक्रमण नहीं करते। बार-बार दूत भेजकर रावण को तरह-तरह से समझाने मनाने के प्रयास करते हैं। युद्ध में किसी मर्यादा परंपरा का उल्लंघन नहीं करते। रावण की अंतिम विदाई राजसी ठाट से करवाते हैं। जीती हुई लंका में किसी भी व्यक्ति का अनादर नहीं करते। रावण के भाई को ही राज्य सौंप देते हैं और उस राज्य से कोई छोटी सी भी वस्तु उठाकर नहीं लाते हैं। ऐसा करते हुए वह एक-एक लंकावासी का दिल जीत लाते हैं। जिस दुनिया में कई देश और वीर अपने शत्रु व शत्रु देश को पूरी तरह तबाह करके खुद को थोप देने के लिए युद्ध करते हैं, वहां राम की इस महाविजय का महत्व सबको समझना चाहिए। आज कौन सा मजहब है जो अपने वीरों को ऐसी महाविजय से रोकता है? निसंदेह विजयादशमी का महापर्व अपनी समग्रता में पूरे संसार के लिए युद्ध नहीं बल्कि प्रेम और मर्यादा का संदेश छोड़ जाता है। ओके, तो ये था हंड्रेड बट और सॉरी वन हंड्रेड एक सौ दस, ठीक है। और अब अंतिम dictation जिसमें आपको मिलेगा, पहले पहला पार्ट होगा जागरण का, यानी चार सौ छब्बीस सत्ताईस वर्ड्स मिलेंगे जागरण के और बाकी दो सौ वर्ड्स मिलेंगे आपको हिंदुस्तान टाइम्स के। दोनों का मिक्स करके प्रेजेंट किया जाता है ताकि आप लोग बेहतर तरीके से लिख सकें। कल मैंने कमेंट पढ़ा था कि कुछ लोग कह रहे थे ये जो है SSC के लिए बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं है, तो उनको बता दें मित्र कि SSC के लिए हमारी अगली अलग सीरीज चल रही है जो कि Steno Helpline पर है। आप Shorthand Helpline पर अगर हैं तो आपको यहाँ पर केवल संपादकीय मिलेंगे और संपादकीय भी हमने उसी प्रकार से रखे हैं जैसा कि लोग कमेंट करते हैं कि ये यूज़फुल है, और ये करना चाहिए, वो भी करना चाहिए, क्योंकि आप अगर शुरुआत से देखें सीरीज़ को तो करीब तीन महीने से ज़्यादा हो गए हैं इसे। और शुरुआत में हमने केवल पहले जागरण लिया था, दैनिक भास्कर लिया, अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग चीज़ें लेते रहे। जैसे आपके हमें रिव्यू मिले हैं उस हिसाब से हमने इसको व्यवस्थित किया है ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिल सके, ठीक है। और जागरण को हमने एक दिन के लिए नहीं जोड़ा है, बल्कि लोगों की बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी कि जागरण सॉरी हिंदुस्तान भी डाला जाए, तो इस वजह से हमने हिंदुस्तान को ऐड किया है, ठीक है। और अगर आप टारगेट स्टडी ही करना चाहते हैं मित्र, तो आप ना Steno Helpline पर जाइए, वहाँ पर आपको daily UPSSSC, SSC grade C और ग्रेड डी यानी तीन dictation कंटिन्यूअस दिए जाते हैं विथ ट्रायल, यानी आप घर बैठे लाइव एग्जाम एक्सपीरियंस ले सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप हार्ड dictation लिखना चाहते हैं तो यहाँ पर रह सकते हैं, और अगर आप सिंपल संसदीय dictation टाइप से लिखना चाहते हैं तो Steno Helpline को ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, तो अगर आपको पता नहीं है तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें, वहाँ पर आपको Steno Helpline की लिंक मिल जाएगी। ओके, तो जाइए और प्रैक्टिस कीजिए। और हाँ, अगर आपको लगता है कि आप अपनी प्रणाली में दक्ष हैं, आउटलाइन बना सकते हैं, तो आउटलाइन शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि हम केवल रिकॉर्डिंग शेयर कर सकते हैं हर प्रणाली के लिए। हर प्रणाली के लिए आउटलाइन देना हमारे लिए पॉसिबल नहीं होगा, तो शेयर जरूर करें। शेयर कैसे करना है, सिंपली अच्छी सी इमेज खींचें बढ़िया, और ऊपर सबसे हेडर में उसके नाम लिखें, प्रणाली का नाम, क्लियर इमेज खींच करके ईमेल कर दें help dot steno dot support at blogger dot com पे। ओके, और स्पेशली थैंक्स उन लोगों को जो प्रातःकाल जा करके हमारे लिए आउटलाइन भेजते हैं, जो कि हम आपको एम्बेड कर देते हैं एक छोटी सी पोस्ट में सभी आउटलाइन विद स्पीच। तो चेक करिए डिस्क्रिप्शन या फिर कम्युनिटी टैब, वहाँ पर आपको मिल जाते हैं ऐसे लिंक और आपको आउटलाइन भी मिल जाते हैं अपनी प्रणाली में। थैंक्स स्पेशली उन लोगों को जो टंडन, जैन, मानक, विशिष्ट प्रणाली के आउटलाइन शेयर कर रही हैं, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं आखिरी dictation की तरफ। स्टार्ट करेंगे ठीक तीन सेकंड बाद। मुंबई में मेट्रो के कारशेड निर्माण के लिए पेड़ों को काटने का विरोध आखिरकार सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचा। उसने मुंबई की आरे कॉलोनी में पेड़ काटने पर रोक लगाने का आदेश देने के साथ ही मामले को पर्यावरण पीठ के समक्ष भेज दिया। इस पीठ का फैसला जो भी हो, इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि जितने पेड़ काटने जरूरी थे उतने काटे जा चुके हैं। बम्बई हाईकोर्ट के फैसले के बाद यह काम आनन फानन में शायद इसीलिए हुआ क्योंकि मुंबई मेट्रो कॉरपोरेशन यह जान रहा था कि हाईकोर्ट के फैसले को चुनौती दी जाएगी।
जो भी हो, यह पहली बार नहीं जब पर्यावरण प्रेमियों एवं सामाजिक संगठनों ने पेड़ों को काटने का विरोध किया हो और अपनी लड़ाई अदालत तक ले गए हों। कई बार तो सड़क या फिर रेल मार्ग के निर्माण के लिए पाँच दस वृक्षों को भी काटने का विरोध किया गया है। इस विरोध के चलते विकास योजनाओं का काम रुका भी है। आज जब जलवायु परिवर्तन का खतरा बढ़ता जा रहा है और जंगल, जल, जमीन को संरक्षित करने की जरूरत कहीं अधिक बढ़ गई है, तब यह सुनिश्चित किया ही जाना चाहिए कि शहरी इलाकों में वृक्षों को काटने की नौबत न आए। लेकिन इसी के साथ यह भी ध्यान रखना चाहिए कि विकास ज़मीन पर ही होगा और जब ऐसा होगा तो कहीं ना कहीं पेड़ काटने ही पड़ेंगे। वास्तव में पर्यावरण और विकास के बीच संतुलन कायम करने की ज़रूरत है और इस ज़रूरत की पूर्ति तभी होगी जब बीच का रास्ता तलाशा जाएगा। पहले तो यह देखा जाए कि कम से कम पेड़ काटने पड़ें, फिर यह सुनिश्चित किया जाए कि जितने पेड़ काटे जाएं उससे कहीं अधिक न केवल लगाए जाएं बल्कि उनकी देखभाल भी की जाए। अगर यह जिद पकड़ी जाएगी कि चार पेड़ भी ना कटने पाएं, भले ही विकास के काम ना हो, तो इससे बात नहीं बनेगी। यह ठीक नहीं कि विकास की कई योजनाएं पर्यावरण संबंधी सवालों से दो चार होने के कारण अटकी पड़ी हुई हैं। इनमें से कुछ की तो लागत भी बढ़ गई है। यह ठीक नहीं। निश्चित रूप से विकास की चिंता करते समय पर्यावरण की भी चिंता करनी होगी, लेकिन केवल तभी नहीं जब किसी योजना परियोजना की राह में कुछ वृक्ष आ रही हों। क्या यह अजीब नहीं कि पर्यावरण की तमाम चिंताओं के बीच पंजाब और हरियाणा में पराली एक बार फिर जलाई जा रही है? क्या यह पर्यावरण को जानबूझकर जहरीला बनाने वाला काम नहीं? बेहतर हो कि पर्यावरण के साथ मिलकर विकास की भी समान चिंता की जाए और जंगल बचाने बढ़ाने पर कहीं ज़्यादा ध्यान दिया जाए। दशहरा न केवल भारतीय बल्कि संपूर्ण मानवीय सभ्यता के आधारभूत प्रश्नों से जुड़ा महोत्सव है। यह नवरात्र में चलने वाली रामलीला का समापन मात्र नहीं, यह मानव जीवन का नवोत्थान है।
आत्मचिंतन और व्यवहार समीक्षा के लिए प्रेरित करता यह महोत्सव अच्छाई सच्चाई की उपयोगिता को हमारे समाज में पुनः सिद्ध और स्थापित करता है। कई त्योहार ऐसे हैं जो पुराने पड़कर अप्रासंगिक हो चले हैं। लोगों ने उन्हें मानना छोड़ दिया, लेकिन दशहरे की समकालीनता सदैव बनी रहेगी। दशहरे या विजयादशमी के इस महोत्सव की भव्यता समय के साथ बढ़ती ही जा रही है। रामलीलाओं का आकार बड़ा होता जा रहा है। रावण के पुतले बड़े और संख्या में ज़्यादा होते जा रहे हैं, क्योंकि इस आयोजन की सामाजिक, मानसिक और आर्थिक ज़रूरत बढ़ती जा रही है। ऐसा लगता है कि लोग बुराई और असत्य से तंग आ चुके हैं, तभी तो रावण का पुतला गली-गली में कुछ देर के लिए खड़ा किया जाता है और उसके दहन पर खुशी मनाई जाती है। लोग यह बात भी समझने लगे हैं कि अब एक शहर का कोई एक या दो रावण नहीं, बल्कि एक शहर में कई हजार रावण होने लगे हैं। लगभग सबके अपने अपने रावण हैं, जिनका दहन हृदय को सांत्वना प्रदान करता है। हमारे समाज में दशहरे से जुड़े ये दो बड़े बदलाव हो चुके हैं। पहला, रावण दहन के लिए दूर जाने की कतई ज़रूरत नहीं है और दूसरा, रावण दहन पहले की तरह कठिन नहीं है। ओके, तो ये था 120 वर्ड पीएम। I hope आपने लिखा होगा। अगर लिखा है वॉइस या डिक्टेशन या वीडियो कुछ भी आप, अगर आपको अच्छा लगता है तो एक लाइक कर सकते हैं, अगर यूज़फुल लगता है तो एक शेयर कर सकते हैं, और अगर कोई सवाल या सुझाव है तो कमेंट करके बता सकते हैं। वैसे कमेंट में ज़्यादातर आप लोग पूछें आउटलाइंस तो बेहतर है, क्योंकि कमेंट में अगर आप नहीं पूछेंगे, व्हाट्सएप वगैरह पे भेजेंगे तो पॉसिबल नहीं हो पाता, क्योंकि कई सारे मैसेज होता हो जाते हैं, तो आपका जो शब्द होता है या पूछा गया वर्ड होता है वो दब जाता है, ठीक है। और अगर PDF चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन चेक करें, वहाँ पर आपको मिलते हैं ग्रुप। व्हाट्सएप ग्रुप छः हैं, तो छठवां ग्रुप अभी अभी ताज़ा बनाया गया है, जिसमें पचास साठ ही बंदे ऐड हुए हैं, तो आप जुड़ सकते हैं। लेकिन केयरफुली गर्ल्स, वो गर्ल्स के लिए नहीं है, ओपन है, तो पब्लिकली केवल वॉइस जुड़ सकते हैं उसमें। गर्ल्स को अगर जुड़ना है तो ग्रुप में जाइए, बट ज्वाइन मत होइए, एडमिन को भेज दीजिए मैसेज, ठीक है, एडमिन आंचल को या फिर मुझे भेज दीजिए, आपको ऐड कर दिया जाएगा गर्ल्स ग्रुप में। या फिर अगर आप ये तकलीफ़ नहीं लेना चाहते हैं तो आप डायरेक्टली फेसबुक पर जा सकते हैं, सर्च करें Steno Helpline, वहाँ पर आपको मिल जाएगा हमारा ग्रुप। ओके, वहाँ पर भी सेम चीज़ आपको मिलती है। और अगर आप Telegram पर जाना चाहते हैं, सोशल नेटवर्क के बजाय मैसेंजर पर ही रहना चाहते हैं, तो Telegram पर सर्च कीजिए Steno Helpline या फिर e Dictation या कुछ भी जो भी आपको लगता है, कुछ भी सर्च करेंगे आप Steno Helpline, shorthand helpline कुछ भी, तो आपको हमारे चैनल वहाँ पर भी मिल जाएंगे, वहाँ पर भी आपको PDF मिल जाता है।
और अगर आप इतना भी नहीं करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, डाउनलोड पीडीएफ या पीडीएफ लिंक करके एक लिंक मिलेगा, उसमें आपको पीडीएफ की लिंक मिलेगी। आज की लिंक होगी tiny dot C C slash G M S one zero one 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 यानी ट्रिपल वन, ठीक है। क्लिक करेंगे तो आपको एक पोस्ट पर ले जाएगा, वहाँ पर आपको एक बटन मिलेगा ऑरेंज कलर का। वेट करना पड़ेगा कुछ सेकंड, एक सर्कल घूमता है, परसेंटेज में प्रोसेस होता है। हंड्रेड होने पर वो क्रिएट लिंक का एक ऑरेंज बटन देता है, उस पर क्लिक करके आप पीडीएफ जनरेट करेंगे तो पोस्ट के डाउन सेक्शन में आपको एक पीडीएफ का बटन मिल जाएगा ऑरेंज कलर का, उसे डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन आज का जो पोस्ट है वो स्पेशली है ट्रांसलेशन पे आधारित कि टाइपिंग करते समय किन किन बातों को ध्यान में रखें। तो आई होप आपको वो पोस्ट पसंद आएगी और आप ज़रूर पढ़ेंगे कि टाइपिंग के दौरान किन किन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए ताकि हमारी गलतियां कम से कम हों। ओके, तो मिलते हैं जल्द ही।